आठ अक्टूबर को अमेरिका के न्यू जरसी में दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मंदर का उधगाटन होने वाला है अमेरिका में हिंदू आस्था का कुम्ब लगेगा और भारतिय संस्कृति की भवता और दिवता में दुनिया सराबोर हो जाएगी अमेरिका में दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मंदर के उधगाटन के कुछ ही दिन बाद अबू धावी के पहले भवे हिंदू मंदर का उधगाटन होगा और इसके बाद अफरीका के जोहानसबर्ग शेहर में भी भवे मंदर बन कर तयान हो जाएगा विदेश में एक के बाद एक बन रहे भवे और दिवे मंदरों की खबरों में पाकिस्तान परिशान है अमेरिका में बने अदभुद, अलोकिक और विशाल मंदर के उधगाटन से पहले पूरे पाकिस्तान में खलबली मची है पाकिस्तान की जनता पूछ रही है कि अमेरिका से लेकर अबुधावी जैसे जो देश आज भारतवर्ष को सम्मान दे रहे हैं वही देश पाकिस्तान को धुदकार क्यों रहे हैं यानि एक तरफ अमेरिका में अक्षर धाम बन रहा है तो दूसरी तरफ जिन्ना लांड में विद्रोह काल चल रहा है अमेरिका में भव्य मंदे पाकिस्तान का बिगड़ा गणे गुद्से में पाक अवाब देश के दुश्मन शहबाज इम्राथ मोधी जैसा नेता मागे जिन्ना लैंड की जनता अमेरिका में अक्षर था जिन्ना लैंड पर पूर्ण विरा अमेरिका में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मंदर बन कर तयाद है न्यूजर्सी शहर के बीचो बीच पूरे एक सो पिचासी एकड में पहले विशाल स्वामी नरायन अक्षर धाम मंदर का कोना कोना भारतिय पौराणिक संस्कृति का दिव्य और भव्य प्रतीक बनेगा दिल्ली से करीब 12,000 किलोमीटर दूर न्यूजर्सी के रॉबिन्स विले में अमेरिका का सबसे बड़ा हिंदू मंदर पूरी तरह बन कर तयार हो चुका है विदेशों में बसे हिंदूस्तानियों को सुकून और पाकिस्तानियों को सद्मा देने वाले इस भव्य मंदर का नाम है बी ए पी एस स्वामी नरायन अक्षर धाम मंदर आठ अक्टूबर को अमेरिका के न्यू जर्सी में भार्तियों के पुर्शार्थ का प्रतीक बने इस भव्य मंदर का उद्खाटन होना है उद्खाटन समाहरोब ही इस मंदर की तरह भव्य होगा दुनिया इस मंदर की चकाचोथ और दिव्यता को देखती रह जाएगी ये मंदर भारत के बाहर आधोनिक समय का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदर है न्यू जर्सी का ये भव्य मंदर भगवान स्वामी नरायन को समर्पित है मंदर का निर्मार्थ 2015 में शुरू हुआ जो अब पूरा हो गया अमेरिका के सबसे बड़े मंदर में 10,000 मूर्थिया है इन मूर्थियों में वैदिक देवी देवताओं के साथ-साथ अफ्तारों और भारतिय नृत्य संगीत से जुड़ी कला कृतिया यानि अमेरिका में बने इस विशाल मंदर को जो जहां से देखेगा वही से भारतिय संस्कृति के कौरफ को महसूस कर पाएगा एक तरफ अमेरिका में रह रहे भारतिय नृजर्सी में विशाल और दिव्यस्वामी नारायन अक्षाथाम मंदर के उत्भाटन की तैयारियों में जुटें दूसरी और इस मंदर की भव्यता की खबरें सुनने के बाद पाकिस्तानी जन्ता फिर अपने हुक्म रानों को आईना दिखा रही है नृजर्सी में इस मंदर की पत्थर नहीं बलकि इतिहास तराशा गया है इस मंदर को बनाने में बारा हजार पांसो स्वायम सेवकों ने दिन रात महनद की है और अब अमेरिका में जो भव्य मंदर बन कर तैयार है उसे देखने जो भी आएगा वो भरतिय कला और संस्कृती के बारे में बहुत कुछ सीख कर जाएगा सिर्फ पाकिस्तान के उन दिलजले लोगों के जो इस इतिहास के मंदर की भव्यता की खबरे सुनकर बल्गी मलाल कर रही है पाकिस्तान के आम लोग आज अपने हुक्म रानों से पूछ रहे हैं कि ऐसा क्यूं है कि हिंदुस्तानियों और हिंदूों के लिए अमेरिका में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मंदर बनाया जा रहा है लेकिन पाकिस्तानियों को लेकर इस्लामोफोबिया का माहौल बन गया है दुनिया के बड़े और अमीर देशों में एक के बाद एक बन रहे भव्य मंदिरों की खबर सुन-सुन कर पाकिस्तान के लोग हैरान है वो भारत वर्ष और भारत की संस्कृति के उस बड़ते प्रभाव को सुईकार नहीं कर पा रहे हैं जिससे वो खुद जुड़े हुए है पाकिस्तान के लोग हैरान हैं क्यूंकि सर्फ अमेरिका जैसा सबसे ताकतवार देश ही भारत की संस्कृति के सामने नत्मस तक नहीं है अब अबू धाबी में तैयार भव्य हिंदू मंदिर का भव्य स्वरूप देखिए यहां भी काम तकरीबन तूरा हो चुका है अबू धाबी के पहले हिंदू मंदिर का उद्धाटन 2024 के फरवरी महीने में होगा अमेरिका की न्यू जर्सी में बन रहा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मंदिर और अबू धाबी में पहला और विशाल हिंदू मंदिर पता रहा है कि भारत वर्ष को लेकर दुनिया का नजरिया तेजी से बदल रहा है